Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज के वीडियो में हम सीखेंगे ओरेब पट्टी काटना। जैसे कि ओरेब पट्टी हमारी जैसे नेक में लगती है, जो हमारी पाइपिंग वगैरह लगती है, तो वो कई जगह पे हमारी वही पट्टी लगती है, जिससे कि हमारी जो नेक वगैरह है उसकी फिनिशिंग भी अच्छे से आती है और अच्छे से हमारा दिखता है बना हुआ। तो वही तिरछी पट्टी आज हम काटना सीखेंगे। तो उसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है। कपड़ा मैंने स्क्वायर में लिया है। इस तरह से हम कपड़ा लेंगे। ये कपड़ा है। अगर हमें बड़ी बड़ी जैसे स्ट्रिप्स काटनी है तो हम थोड़ा बड़ा कपड़ा लेंगे, अगर हमें छोटी चाहिए तो हम छोटा कपड़ा लेंगे। ये मैंने 16 बाई 16 का ये स्क्वायर लिया है, जितना आपको चाहिए उस हिसाब से हम ले सकते हैं। अब इसका एक कोना पकड़ेंगे और एक कोना हम इस तरह से ऐसे, ये हमारा ऐसे बन गया। ये फोल्डेड पार्ट है, इसे हमें कट करना है यहाँ से। अब कट करने के बाद ये हमारे दो पीस बन गए हैं। अब एक पीस हम उठा लेंगे, इसका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अब मैं एक से ही आपको बताऊंगी। ऐसे तो नॉर्मल हम इस तरह से जैसे स्ट्रिप्स काटते हैं तो हमें बहुत टाइम लगता है काटने को। एक नया तरीका बताऊंगी। जैसे ये कपड़ा है, इसे भी हमें फिर से ऐसे फोल्ड कर लेना है। तो ये कपड़ा हमारा इस तरह से बन गया। इसके बाद हमें जितनी चौड़ी पट्टी चाहिए, जैसे नॉर्मल हमारी वन एंड हाफ इंच होती है, तो अगर आप बिगिनर हैं तो दो इंच भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ से वन एंड हाफ इंच ले रही हूँ। इस तरह से निशान लगाएंगे। ये निशान लगा और इस निशान को हम सीधा इस तरह से लाइन लगा लेंगे। ये लाइन लग गई। अब इसके बाद फिर से हम वन एंड हाफ इंच पे इस तरह से जितनी हमें स्ट्रिप्स चाहिए उस हिसाब से निशान लगाते जाएंगे और यहाँ पे मार्किंग करते जाएंगे। जैसे ये है, इससे भी हम यहाँ पे ऐसे लाइन लगा लेंगे। ये निशान इस तरह से मैंने लगा दिए हैं। अब यहाँ से हम जैसे निशान लगाए हैं उसी तरह हम कट कर लेंगे। ये ऐसे सारे कट करते हैं। ये स्ट्रिप्स हमारी कट होगी। ये हमारा एक्स्ट्रा है, तो ये हमारा इस तरह से बना। अब जैसे ये स्ट्रिप्स है हमारी, इसे खोलेंगे तो ये हमारी इतनी बड़ी बन जाएगी। इससे भी बड़ी बनानी है हमें, तो कैसे हम ज्वाइन करेंगे। जैसे ये स्ट्रिप्स है, इसको हम इस तरह से रखेंगे। ये कॉर्नर और ये कॉर्नर देखिए हमारे इस तरह से आएंगे। जब हम स्टिचिंग करेंगे तो ये है हमारा, जैसे इसके साथ ऐसे यहाँ पे मैं सिलाई लगा दूंगी। ये सिलाई मैंने लगा दी, दोनों पट्टियां हमारी जुड़ गई हैं। इस तरह से देखिए हमारी ये लंबी बन गई। जितनी जैसे आगे भी हमें लंबी बनानी है तो उस तरह से बना सकते हैं। अब ये दूसरी पट्टी है, मैं दूसरे तरीके से बताती हूँ आपको। जैसे ये स्ट्रिप्स है, यहाँ से हमें बराबर करके कट कर लेना है इस तरह से। ये दूसरा भी, ये हमारी बराबर होगी। जैसे ये हम सिंगल कर लेंगे इस तरह से, और ये भी। इसको क्या करना है, हम जैसे ये पट्टी ऐसे रखी और ये हम इस तरह से ऐसे रखेंगे। ये देखिए हमारी इस तरह आएगी। इसके बाद ये कॉर्नर है, ये कॉर्नर है, जैसे अगर हमें पता नहीं चलता तो हम इस तरह से यहाँ पे लाइन लगा लेंगे।
ये लाइन लगा दी, यहाँ पे हमें सिलाई लगा देनी है। ये सिलाई मैंने लगा दी। अब यहाँ से हमें आधा इंच तक ऐसे कट कर लेना है कपड़े को। ये कट हो गया हमारा। अब देखिए ये हमारी इस तरह से ज्वाइन हो गई। तो किसी भी तरह से हम इसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये हमारी लंबी पट्टी रेडी हो जाएंगी। तो इस तरह से हमारी ये उरेब पट्टी कटेगी। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो बेल बटन भी दबा लें, जिससे कि मेरे अगले आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।